Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट चीज़ पर बात करने वाली हूँ। इंग्लिश का एग्जाम आप सब देकर आ चुके हो। आई होप आप लोगों का इंग्लिश का एग्जाम अच्छा गया हो। कमेंट के थ्रू ज़रूर शेयर करना कि इंग्लिश का एग्जाम आपका कैसा गया है। अब गाइस मैं बात करने वाली हूँ Business Studies की स्ट्रेटेजी पर जो आप इन तीन दिनों के अंदर अपनाओगे, यानी कि सत्रह तारीख को आपको पेपर है, आज हो रही है तेरह तारीख और तेरह तारीख का अभी हमारे पास आधा दिन बचा है। चौदह तारीख है, पंद्रह और सोलह, यानी कि ये तीन दिन हमारे पास है। तो अब हम किस तरीके से इस टाइम को यूटिलाइज करें गाइस कि हमारा कोर्स भी कंप्लीट हो जाए प्लस केस स्टडीज़ भी हो जाए। तो गाइस सबसे पहले थर्टीन और फोर्टीन ये दो दिन आपको रखने हैं चैप्टर की रिवीजन के, यानी कि चैप्टर को पढ़ने के, उनको याद करने के लिए। आपको पता है आप चैप्टर मतलब लाइक Business Studies में आप चैप्टर पढ़ लेते हो बट याद नहीं हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पे लर्निंग चाहिए होगी। आपको पता चल चुका होगा अब तो कि बिजनेस सिर्फ अंडरस्टैंडिंग पर बेस्ड नहीं है, लर्निंग पर भी बेस्ड है। आपको समझ आ गया बट आपको याद नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है गाइस, आप लिख नहीं पाओगे। मैं यहाँ पर रट्टाफिकेशन की बात नहीं कर रही, बिकॉज रट्टाफिकेशन क्या होता है गाइस, अंडरस्टैंड नहीं करते, उसमें सिर्फ लर्निंग होती है, लर्निंग विदाउट अंडरस्टैंडिंग। तो वो तो मैं बिल्कुल बात नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पर लर्निंग विद अंडरस्टैंडिंग बात कर रही हूँ, यानी कि आपको लर्निंग करनी है विद अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। ये गाइस बिजनेस स्टडी का आज की डेट में मेन बेस है कि आपको लर्न और अंडरस्टैंड दोनों करना है, अदरवाइज केस स्टडी सॉल्व नहीं होती। समझ आ जाती है बट याद नहीं है, या फिर याद है चीज़ें बट समझ नहीं आ रही है, दोनों ही नुकसान देता है। तो आपको लर्न करना है अंडरस्टैंड के साथ, ठीक है। अब इसके लिए गाइस आपको सबसे पहले क्या करना है, आज तेरह तारीख है, आपको अपना आज का बचा हुआ दिन कैसे यूटिलाइज करना है। आपको अपना सबसे सबसे आसान चैप्टर आज आपको उठाना है, क्योंकि ऑलरेडी आप बहुत थके हुए हो। तो सबसे आसान चैप्टर आपका कंट्रोलिंग है और कंज्यूमर प्रोटेक्शन है। इन चैप्टर को अच्छी तरीके से पढ़ो। अच्छी तरीके से बोले तो वैसे तो ये चैप्टर एक एक घंटे के हैं, लेकिन मैं कहती हूँ आप इस चैप्टर में दो टू आवर्स और इसमें भी दो आप दो घंटे, ठीक है। दो दो घंटे अगर आप दे दोगे तो भी चार घंटे ही होंगे, फिर भी आपके पास समय बचेगा, राइट। अब उस समय को कैसे यूटिलाइज करना है, ठीक है। आप स्टाफिंग एक बड़ा चैप्टर है गाइज, इसको कम से कम तीन घंटे, डायरेक्टिंग, डायरेक्टिंग तीन घंटे, फाइनेंशियल मैनेजमेंट तीन घंटे, फाइनेंशियल मार्केट तीन घंटे तक पढ़ सकते हो, यानी कि मिनिमम आप इसे इतना समय दे सकते हो और मैक्सिमम भी तीन घंटे में आप बहुत अच्छी तरीके से इन चैप्टर्स को कर सकते हो। लेकिन आप अगर देखोगे तो तीन छः नौ बारह, बारह प्लस चार, ये सोलह घंटे में हमारा सिलेबस कंप्लीट हो सकता है। मैंने कहीं पर भी किसी समय की कटौती नहीं करी है।
ठीक है। अगर आप देखो तो आपका 16 घंटे के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट हो सकता है, यानी कि आप चैप्टर्स को अच्छी तरीके से लर्न कर सकते हो, समझ सकते हो। अगर आपको कहीं पर अपनी वीकनेस पता चल रही है, किसी चैप्टर में कोई टॉपिक समझ नहीं आ रहा, तो उसमें आप एक्स्ट्रा टाइम दे सकते हो। तो यानी कि अगर मैं बोलूँ तो 13 तारीख को आप कोई दो चैप्टर ये निपटा सकते हो, इसके साथ कोई एक चैप्टर कर सकते हो। बचा हुआ 14 तारीख को आप अपने बाकी चैप्टर्स को निपटा सकते हो, बट 14 तारीख की डेट तक आपको अपने सारे चैप्टर अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेने हैं। तो यानी कि अगर मैं बात करूँ सिर्फ तीन-तीन घंटे वाले चैप्टर्स की, तो 12 घंटे, तो यानी कि 14 तारीख को आप 12 घंटे तो पढ़ोगे ना, पेपर है, तो 12 घंटे के अंदर आप ये 4 चैप्टर कर सकते हो। अगर आप 13 को सिर्फ 2 चैप्टर करके सोते हो, बट मैं ये कहूँगी कि 13 को सिर्फ 2 चैप्टर नहीं, एटलीस्ट 3 चैप्टर ख़त्म कर लेना, ताकि अगले दिन ज़्यादा बर्डन ना हो, ठीक है। तो आप 13 और 14 तारीख को सिर्फ अपने चैप्टर को याद करोगे, समझोगे, ठीक है। और 15 और 16 तारीख गाइस ये सिर्फ केस स्टडी के लिए रखना है, केस स्टडीज़ पढ़नी है, केस स्टडीज़ पढ़नी है। और 17 तारीख को प्लीज़ एक अच्छा सा पेपर करके आना है, जिसमें मेरा बर्थडे है, तो मुझे एक अच्छा सा आप अच्छे मार्क्स ला के गिफ्ट दे सकते हो, मतलब अपने मार्क्स को मुझे एज अ गिफ्ट दे सकते हो। तो अच्छे मार्क्स लेके आने हैं 17 को, मेरे बर्थडे वाले दिन आप अच्छे मार्क्स अच्छी तरीके से पेपर अटेम्प्ट करोगे। केस स्टडी गाइस मैंने अपनी वीडियोस में भी करा रही हूँ, इसके अलावा और भी अपलोड करूँगी, आप देख, देख लेना स्टोरीज़ पर या फिर, अ, जो चैनल पर, अ, केस स्टडी आ जाएंगी, आप उधर से देख सकते हो। मैक्सिमम केस स्टडी अटेम्प्ट करो, समझो, सीखो, ठीक है। और 17 को बहुत अच्छी तरीके से पेपर देना है। इन बिटवीन वीडियोस डालूंगी गाइस आपकी हेल्प के लिए। कोई भी क्वेरी है इंस्टा पे कभी भी रात के 2 बजे 3 बजे मैसेज ड्रॉप कर देना, अपनी केस स्टडीज़ का समझा दूंगी। इसके अलावा गाइस ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है विदाउट एनी टेंशन, क्योंकि बहुत टाइम है, बट उसे यूटिलाइज करना है। और फिर आपकी कोई भी क्वेरी होगी उसे सॉल्व करेंगे गाइस। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नई चीज़ के साथ। Thank you.